श्री रामचरित मानस, प्रथम सोपान, बालकांड, मंगल आच्रण अक्षरों, अर्थ समूहों, रसों, छंदों और मंगलों की करने वाली स्वर्श्वती जी और गणेश जी की मैं वंदना करता हूं श्रद्धा और विश्वास के सुरूप श्री पार्वती जी और श्री शंकर जी की मैं वंदना करता हूं जिनके बिना सिद्ध जन अपने अंताकरण में स्तित इश्वर को नहीं देख सकते ज्यान में नित्य शंकर रूपी गुरू की मैं वंदना करता हूं जिनके आश्रित होने से ही तेड़ा चंद्रमाभी सर्वत्र वंदित होता है श्री सीता राम जी के गुण समू रूपी पवित्र वन में विहार करने वाले विशुद विज्यान संपन्य कवीश्वर श्री वालमी की जी और कपीश्वर श्री हनुमान जी की मैं वन्ना करता हूं उत्पत्ती इस्थिती और संघार करने वाली कलेशों को हरने वाली तथा संपूर कल्यानों की करने वाली श्री राम चंदर जी की प्रियत्मा श्री सीता जी को मैं नमस्कार करता हूँ जिनकी माया के वशिभूत संपूर विश्व ब्रहमादी देवता और असुर हैं जिनकी सत्ता से रस्ती में सर्प के भ्रहम की भाती ये सारा द्रश्य जगत सत्ते ही प्रतीत होता है और जिनके केवल चरण ही भाव सागर से तरने की इच्छा वालों के लिए एक मात्र नौका है उन समस्त कारणों से पर सब कारणों के कारण और सबसे श्रेष्ट राम कहाने वाले भगवान हरी की मैं वंदना करता हूँ अनेक पुरान, वेद और शास्त्र से सम्मत तथा जो रामायन में वर्नित है और कुछ अन्यत्र से भी उपलब्द श्री रगुनाजी की कथा को तुलसी दास अपने अंता करण के सुक के लिए अत्यांत मनोहर भाषा रचना में विस्तृत करता है जिन्हें इसमरण करने से सब कारिश सिद्ध होते हैं जो गणों के स्वामी और सुन्दर हाती के मुखवाले हैं वे ही बुद्धी के राशी और शुब गणों के धाम श्री गणेश जी मुझपर कृपा करें जिनकी क्रपा से गुंगा बहुत सुन्दर बोलने वाला हो जाता है और लंगड़ा लूला दुरला पाहाड पर चड़ जाता है वे कल्यूक के सब पापों को जला डालने वाले दयालू भगवान मुझ पर द्रवित हूं अर्थाद दया करें जो नील कमल के समान श्यामवण है पूर्ण खिले हुए लाल कमल के समान जिनके नेत्र है और जो सदा शीर सागर में शैन करते हैं वे भगवान नारायन मेरे हिदे में निवास करें जिनका कुंद के पुष्प और चंद्रमा के समान गौड शरीर है जो पारवती जी के प्रियतम और दया के धाम है और जिनका दीनों पर इसने है वे काम देफ का मर्दन करने वाले शंकर जी मुझ पर क्रपा करें मैं उन गुरु महराज के चरण कमलो की वंदना करता हूँ जो क्रपा के समुद्र और नर रूप में श्री हरी ही है और जिनके वचन महामोह रूपी घने अंदकार के नाश करने के लिए सूर क्रणों के समू हैं मैं गुरु महराज के चरण कमलो की रज की वंदना करता हूँ जो सुरुची अर्थात सुन्दर स्वाद सुगंद तथा अनुराग रूपी रश से पूण है वे अमर मूल संजीवनी जड़ी का सुन्दर चरण चूण है जो संपूण भव रोगों के परिवार को नाश करन वाला है वे रज सुकृती अर्थात पूणवान पुरुष रूपी शिवजी के शरीर पर सुशोवित निर्मल विभूती है और सुन्दर कल्यान और आनंद की जनिनी है भक्त के मन रूपी सुन्दर दरपन के मैल को दूर करने वाली और तिलक करने से गुणों के समूँ को वश मे करने वाली है शिरी गुरु महराज के चरान नकों की जियोती मनियों के प्रकाश के समान है जिसके इसमरन करते ही हिर्दे में दिवे द्रश्टी उत्पन हो जाती है वे प्रकाश अज्ञान रूपी अंदकार का नाश करने वाला है वे जिसके हिर्दे में आ जाता है उसके बड़े भागे हैं उसके हिर्दय में आते ही हिर्दय के निर्मलनेत्र खुल जाते हैं और संसार रूपी रात्री के दोश दुख मिट जाते हैं एवं स्री रामचरित रूपी मनी और माणिक के गुप्त और प्रकट जहां जो जिस खान में है सब दिखाई पढ़ने लगते हैं